हेलो दोस्तों, welcome to Sahabaj electronic. स्वागत करते हैं आपका आज के इस नए वीडियो में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Samsung Galaxy A52 का कम्प्लीटली flashing का वीडियो। अगर आपके पास में कोई भी Samsung Galaxy A52 mobile phone आता है तो इस वीडियो की मदद से आप उसे कम्प्लीटली flash कर पाएंगे, उसके अंदर softwere डाल पाएंगे। इस वीडियो के अंदर दोस्तों आपको completely A to Z complete information मिलने वाला है। अगर आप softwere का बिल्कुल भी नॉलेज नहीं रखते हैं तो मैं दावा करता हूं को इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी भी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले रीज़न आपके सामने क्लियरलीफाई कर देता हूं कि क्यों इस mobile फ़ोन को flash हम करने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो फ़ोन आपका मॉडल आप देख सकते हो, जो मॉडल है वो है गैलेक्सी A52 और जो मॉडल नंबर है वो है SMA525F। इस mobile फ़ोन को दोस्तों हम इस वजह से flash करने वाले हैं क्योंकि अभी जो गैलेक्सी A52 mobile phone है उसके अंदर ऑफिशियली अपडेट आ गया है एंड्रॉयड 13 का, लेकिन इस mobile फ़ोन के अंदर नहीं आया है। तो हम इसे फोर्सफुली एंड्रॉयड वर्जन 13 के अंदर अपडेट करने वाले हैं flash करके। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एंड्रॉयड वर्जन 12 अभी इसके अंदर इंस्टॉल है, तो हम इसे फोर्सफुली इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर 13। अब यहाँ पर दोस्तों रीज़न आपका कुछ भी हो, लेकिन flashing करने का तरीका सेम ही रहता है सभी में software डालने का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और कम्प्लीटली इस mobile का flashing आपको सिखाते हैं। तो चलते हैं अपने सबसे पहले पीसी पर।
दोस्तों आ चुके हैं हमारे पीसी स्क्रीन पर। mobile फ़ोन को flash करने के लिए प्राइमरी हमें तीन चीज़ों की बेहद ज़रूरत होती है जिनके बिना हम mobile फ़ोन को कभी भी flash नहीं कर सकते। तो पहला होता है फर्मवेयर फाइल यानी कि flash फाइल, जिसे हम software बोलते हैं, जो mobile फ़ोन के अंदर रन करता है। तो ये हमारी जो मेन हमारी flash फाइल है जो कि तकरीबन दोस्तों 6.31 GB की है, यानी तकरीबन आप मान सकते हो 6.5 GB लगभग। इसके बाद से हमें टूल की ज़रूरत होगी जो odin का टूल है, जो कि samsung का टूल होता है जो mobile फ़ोन को flash करने में मदद करता है। और ये दोस्तों तकरीबन 3 से 4 MB का रहता है। और आपको जो तीसरी चीज़ की ज़रूरत होगी वो है samsung का USB driver, यानी कि आपके PC और mobile फ़ोन के साथ में जो कम्युनिकेशन अटैच करेगा, आपके फ़ोन को जोड़ेगा, वो होता है samsung का USB driver. तो ये तीनों ही चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं कभी भी लिंक से डाउनलोड करने के लिए आपको प्रेफर नहीं करता, क्योंकि क्या होता है कि लिंक्स अक्सर कर एक्सपायर हो जाते हैं। तो आप क्या करें, वेब सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब ये तीनों चीज़ें डाउनलोड कैसे करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि सबसे पहले अगर आपको फर्मवेयर डाउनलोड करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सर्च करना है गूगल के अंदर download Samsung A525 flash file. ठीक है, जो भी आपका मॉडल नंबर है वो आपको लिख देना है, उसका मॉडल नंबर लिख के आपको flash फाइल सर्च करना है। तो यहाँ से दोस्तों ये जो दूसरी वाली वेबसाइट है इससे मैंने डाउनलोड किया है ये वाली वेबसाइट। तो यहाँ से आपसे इस दूसरी वाली वेबसाइट पर आ जाना है, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी आपको मिल जाएगा।
जैसे ही आप इस वेबसाइट पे आते हैं आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। अब यहाँ पर क्या है कि आपको सभी कंट्रीज़ के लिए flash फाइल मिल जाएगा, तो हमें यहाँ से इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ से हम जब इंडिया सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको कई वर्जन्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर जो सबसे ऊपर आपको मिलता है ये सबसे लेटेस्ट वर्जन है, तो हमें इसे डाउनलोड करना है। और यहाँ पर आप वर्जन देख पा रहे हो 13 के लिए है और यहाँ पर 12 के लिए भी अवेलेबल है। तो देखो एक चीज़ आप हमेशा याद रखें, जो samsung के mobile फ़ोन हम flash करते हैं तो हम उन्हें अपग्रेड ही कर सकते हैं, फर्मवेयर से डाउनग्रेड कभी नहीं कर सकते। यानी कि आप 12 है आपके mobile फ़ोन में इंस्टॉल तो आप 13 कर सकते हो, 13 को 12 में नहीं ला सकते आप, ठीक है। तो हम इस वाली को जैसे डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, जैसे कि यहाँ पर डाउनलोड के लिए कई ऑप्शन मिलते हैं। अगर आप इस वाली वेबसाइट पर आओगे तो आप गूगल ड्राइव से डाउनलोड करें तो ये मेरे ख्याल से ज़्यादा बेहतर रहता है, स्पीड भी अच्छी आती है और कैंसिल नहीं होता। इस वाले में और इस वाले में डाउनलोड होने में थोड़ी दिक्कत आ रही थी, तो इसको ही प्रेफर करूँगा कि मैं आप गूगल ड्राइव से डाउनलोड करें। ये आपने फर्मवेयर डाउनलोड कर लिया। इसके बाद से आप बारी आती है आपके odin के टूल की, तो आपको गूगल में जाना है, सिर्फ लिखना है download Odin टूल। यहाँ पर पहली वाली जो वेबसाइट आएगी आपके सामने, इसे आप ओपन कर लीजिए और यहाँ से सीधा ही आप odin के टूल को डाउनलोड कर पाएंगे। अब जो तीसरी चीज़ आती है वो आती है samsung का USB driver. आपको टाइप करना है गूगल के अंदर जाकर download Samsung USB driver और फर्स्ट वाली लिंक को आपको करना है ओपन और यहाँ से सिंपली आप samsung के USB driver को डाउनलोड और इंस्टॉल कर पाओगे। दोस्तों samsung के USB driver को इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है, तो यहाँ से आपको इसे डाउनलोड करना है और इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपने ऑलरेडी कर रखा है तो आप इसको स्किप कर सकते हो। हमने तीनों चीज़ों को देख लिया किस तरह से डाउनलोड करना है आपको। अब इसके बाद से दोस्तों हम flashing की प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो जैसे कि क्या है कि ये हमें जो मिलती है जिप या रार फाइल के अंदर मिलती है, तो ये जिप फाइल है और यहाँ पर ये फाइल हमारे पास ये है। तो सबसे पहले हमें इन्हें एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो मैंने क्या किया, तीनों ही फाइल को कट करके मैं डेस्कटॉप पर ले आया हूँ और मैंने यहाँ पर एक नया फोल्डर बना रखा है A52 कर कर, ठीक है। तो इसके अंदर मैंने तीनों ही फाइल को कट करके यहाँ पर मैं ला चुका हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, जो फर्मवेयर है हमारी flash फाइल है उसे हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो आपको एक्सट्रैक्ट हेयर के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या है कि जब हम फाइल को एक्सट्रैक्ट करते हैं तो ये थोड़ा टाइम लेगा, तो हम क्या है कि वीडियो का जो स्पीड है उसे इंक्रीज़ कर देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी जो flash फाइल है वो कम्प्लीटली एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। इसके बाद में बारी आती है odin टूल की, तो इसे भी हम एक्सट्रैक्ट here कर लेते हैं। तो यहाँ पर से दोस्तों ये हमारे पास में odin आ जाता है। अब हमें क्या करना है कि odin जो आपका टूल एक्सट्रैक्ट होकर जो फाइल आपके पास में आई है ये वाली, इसे आपको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं odin ये वाला जो आपको तीसरे नंबर पर दिखाई दे रहा है, इसे डबल क्लिक करके आपको ओपन करना है। इसके बाद से आपको यहाँ पर ओके कर देना है और ये आपका टूल ओपन हो जाएगा।
अब यहाँ से दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको BL file select करना है। तो BL file आपका दोस्तों जहाँ पर आपने फर्मवेयर को आपको ने एक्सट्रैक्ट किया था ना वहीं पर मिलेगा। तो हमने क्या किया था, जो हमने डेस्कटॉप पर फोल्डर बना रखा था A52 का, तो यहाँ पर हमने जो हमारी flash फाइल थी इसको एक्सट्रैक्ट किया था। तो यहाँ पर BL file हमारा ये रहा। तो हम इस BL file को सेलेक्ट करेंगे। तो BL के ऊपर जैसे हम क्लिक करेंगे तो जहाँ भी हमने BL file रखा था, हमने डेस्कटॉप पर रखा था, डेस्कटॉप पर चले जाते हैं और A52 वाले फोल्डर में रखा था। और इसके बाद से यहाँ पर हमसे जो कि BL file है उसे हमें सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद से आपको AP file को सेलेक्ट करना है। AP file के ऊपर क्लिक करेंगे, AP file आपका यहीं पर है, डबल क्लिक करके इसे भी सेलेक्ट कर लेते हैं। AP file आपका लोड होने में थोड़ा टाइम लेगा, तो जस्ट आप वेट कीजिए। AP file हमारा सेलेक्ट हो चुका है। इसके बाद से CP select कर लेना है, ये CP रहा। फाइनली CSC आपको और सेलेक्ट करना है। और इसके बाद से दोस्तों जो आपको यूज़र डाटा वाला है ये आपको छोड़ देना है। अगर आपके ये टैब्स टिक नहीं होते हैं, अनटिक रह जाते हैं, तो इन्हें वापस से टिक कर दीजिए। यूज़र डाटा को आपको बिल्कुल खाली छोड़ देना है, ठीक है। इसके बाद से आपको mobile फ़ोन डाउनलोड मोड के अंदर इसके अंदर कनेक्ट करना है। तो डाउनलोड मोड के अंदर किस तरह से कनेक्ट करेंगे वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों कम्प्लीटली हमारा टूल का सेटअप रेडी है और हम mobile फ़ोन को कनेक्ट करेंगे अपने पीसी के साथ में। तो क्या होता है दोस्तों, जब हम डाउनलोड मोड में mobile फ़ोन को कनेक्ट करेंगे तभी जाकर flash कर सकते हैं। नॉर्मली मोड के अंदर flash करना पॉसिबल नहीं है। और जैसे ही mobile फ़ोन कनेक्ट होगा तो यहाँ पर कॉम के अंदर आपको पोर्ट दिखाई देगा। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले फ़ोन को कर लेते हैं स्विच ऑफ। स्विच ऑफ करने के लिए क्या करेंगे, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे। यहाँ से आपको पावर ऑफ कर देना है अपना डिवाइस। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, अपने टाइप सी USB cable को लेना है और आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन दोनों एक साथ दबा के रखना है और USB cable को इंसर्ट करना है। एंड जब तक आपका डिस्प्ले ब्लिंक ना करे आपको करना है वेट। इसके बाद से ये आपका mobile फ़ोन डाउनलोड मोड के अंदर आ जाता है। इसके बाद से आपको कंटिन्यू करने के लिए वॉल्यूम अप वाले बटन को प्रेस करना है। एक बारी मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप देख सकते हो वॉल्यूम अप टू कंटिन्यू। इसके बाद से वॉल्यूम अप वाले बटन को प्रेस करते हैं। ये डाउनलोड मोड के अंदर हमारा फ़ोन आ गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों कॉम भी यहाँ पर कॉम पोर्ट ये इसने बना लिया है, यानी कि अब यहाँ पर पोर्ट भी हमें शो होने लगा है। अब यहाँ पर दोस्तों हमें फ्लैशिंग स्टार्ट करने के लिए क्या करना है, स्टार्ट वाले बटन पर क्लिक करना है और आपके mobile फ़ोन का फ्लैशिंग हो जाएगा स्टार्ट। तो हम स्टार्ट की कमांड इसे दे देते हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों ये आपका mobile फ़ोन flashing होना स्टार्ट हो गया। इस प्रोसेस को कम्प्लीटली होने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो वीडियो का स्पीड थोड़ा इंक्रीज़ कर देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा mobile फ़ोन कम्प्लीटली flashing हो चुका है और हमें यहाँ पर odin के अंदर दिखा दिया है पास, और इसके अंदर लगा है तकरीबन 5 मिनट 9 सेकंड का टाइम। तो चलिए दोस्तों फ़ोन हो रहा है हमारा बूट और देखते हैं। तो फ़ोन दोस्तों हमारा ऑन हो रहा है, तो वेट करते हैं तब तक ये स्टार्ट होता है। चलिए दोस्तों मैं कम्प्लीटली फ़ोन का क्विक सेटअप कर लेता हूँ ताकि आपको इसके अंदर से इसके सेटिंग्स को दिखा पाऊँ। तो देखो दोस्तों जैसे फ़ोन स्टार्ट हुआ है ना, इससे ये चीज़ तो कम्प्लीटली हो गया है कि फ़ोन आपका कम्प्लीटली और एकदम ठीक तरह से flash हो चुका है। अब जैसे कि दोस्तों हमने इसका फर्मवेयर अपग्रेड किया था तो उसका तो जैसे ही अब mobile फ़ोन ऑन होगा तभी पता चलेगा। तो फाइनली दोस्तों काफ़ी टाइम लग गया, लेकिन फ़ोन कम्प्लीटली सेटअप हो चुका है। एक बार इस सेटिंग्स के अंदर विजिट करते हैं, देखते हैं क्या माजरा चल रहा है अंदर। तो अबाउट फ़ोन के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो Samsung Galaxy A52 और यहाँ पर हम जाते हैं software इंफॉर्मेशन के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एंड्रॉयड वर्जन 13 के अंदर अब ये अपडेट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी samsung के A52 mobile phone को इस प्रोसेस को फॉलो करके आसानी से कम्प्लीटली उसे आप flash कर सकते हो, उसके अंदर software डाल सकते हो। जैसे कई दफ़े आपका mobile हैंग हो जाता है, samsung लोगों पर अटक जाता है, तो वो भी आप ठीक कर सकते हो इस तरह से flash करके। और samsung के mobile फ़ोन अक्सर कर सभी इसी तरह से flash होते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों कई बंदे कमेंट करते हैं कि सर ऐसे फ़ोन को अगर हम flash करते हैं तो उसका कितना हम चार्ज लें। तो मेरे ख्याल से तकरीबन दोस्तों आप 800 से 1000 रुपये उसके चार्ज लें, उसके अंदर software डालने का, उसको flash करने का आप रिपेयरिंग का चार्ज लें। तो I hope you guys ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो के अंदर इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस नॉलेज को बांटने के लिए कीजिए अपने दोस्तों के साथ में शेयर, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you so much guys, take care and bye bye.